आमतोर पर ये समय उत्सव का होता है, जगह-जगह मेले लगते हैं, धार्मी पुजापाथ होते हैं, कोरोना के संकटकाल में लोगों में उमंग तो है, उत्सा भी है, लेकिन हम सब को मन को छू जाए, वैसा अनुशाशन भी है, बहुत एक रूप में देखा जाए तो नागरिकों में दाईत्व का एहसास भी है, लोग अपना ध्यान रखते हुए, दूसरों का ध्यान रखते हुए, अपने रोजमरा के काम भी कर रहे हैं, देश में हो रहे हर आयोजन में, जिस तरह का संयम और सादगी इस बार देखी ज जा रही हैं, वो अभूत पूर्वा है, गनेशोत्सों भी कहीं ऑनलाइन मनाये जा रहा है, तो ज्याधातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडी गनेश्च्वी की प्रतिमा स्थापित की गई है, साथियों हम बहुत बारीकियस अगर देखेंगे, तो एक बात अवश्या हम में आएगी, हमारे पर्व और परियावरन इन दोनों के बीच एक बहुत घहरा नाता रहा है, जहां एक और हमारे पर्वों में परियावरन और प्रकृति के साथ सहजीवन का संदेश छिपा होता है, तो दूसरी और कई सारे पर्व प्रकृति की रक्षा के लिए ही मनाई जाते हैं, जैसे बिहार के पस्चिमी चमपारण में सदियों से थारू आदिवासी समाज के लोग 60 घंटे के लोगडाउन या उनके ही शब्दों में कहें तो 60 घंटे के बरना का पालन करते हैं, प्रकृति की रक्षा के लिए बरना को थारू समाज ने अपनी परंपरा का ह इस्सा बना लिया है, और सदियों से बनाया है, इस दोरान न कोई गाउं में आता है, नहीं कोई अपने घरों से बहार निकलता है, और लोग मानते हैं कि अगर वो बहार निकले या कोई बहार से आया, तो उनके आने जाने से लोगों की रोजमरा की गतिविदियों से नए पैर पौधों को नुक्षान हो सकता है बरना की शुरुवात में भव्य तरीके से हमारे आदिवासी भायवेन पूजापाट करते हैं और उसकी समाप्ति पर आदिवासी प्रमपरा के गीत, संगीत, नुत्यप जम करके उसके कारकम भी होते हैं साथियों, इन दिनों कोणम का पर्व भी धुम धाम से मनाये जा रहा है ये पर्व चिनगम महिने में आता है इस दोरान लोग कुछ नया खरीते हैं अपने घरों को सजाते हैं पुकलम बनाते हैं कोणम साध्या का आनन लेते हैं तरह तरह के खेल और प्रतियोगीताएं भी होती हैं ओनम की धुम तो आज दूर सुदूर विदेशों तक पहुची हुई है आमेरिका हो, यूरप हो, या खाडी देशों ओनम का उल्लास आपको हर कहीं मिल जाएगा ओनम एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनता जा रहा है साथियों, ओनम हमारी कृसी से जुड़ा हुआ पर्व है यह हमारी ग्रामीन अर्थववस्ता के लिए भी एक नई शुरूआत का समय होता है किसानों की सक्ति से ही तो हमारा जीवन हमारा समाच चलता है हमारे पर्व किसानों के परिस्टम से ही रंग बिरंगे बनते हैं हमारे अन्रदाता को, किसानों की जिवन दाएनी शक्ति को वेदों में भी भावत गवरवप्रण रुप से नमन किया गया है रगवेद में मंत्र है अन्ना नाम पते ये नमह अर्थात अन्रदाता को नमन है किसान को नमन है हमारे किसानों ने कोरोना के इस कठीन परिस्तितियों में भी अपनी ताकत को साबित किया है हमारे देश में इस बार खरिप की फसल की बुवाई पिछले साल के मुकामले 7 प्रतिशत जादा हुई है धान की रुपाई इस बार लगबग 10 प्रतिशत दाले लगबग 5 प्रतिशत मोटे अनाच कोस सिरियल्स लगबग 3 प्रतिशत कोईल्स लगबग 13 प्रतिशत कपास लगबग 3 प्रतिशत जादा बुई गई है मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूं उनके परिश्रम को नमन करता हूं